हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप सब लोग अच्छे होंगे। अक्सर हम ज़्यादा पके हुए केले को खाना पसंद नहीं करते हैं, उसे डस्टबिन में फेंक देते हैं। तो यकीन मानिए फ्रेंड्स, आज की ये रेसिपी देखने के बाद आप कभी भी ज़्यादा पके हुए केले को डस्टबिन में नहीं फेंकेंगे, आप ये रेसिपी हमेशा बनाएंगे। स्पेशली ये रेसिपी बच्चों को बहुत पसंद आती है और हेल्दी भी है। इसमें कोई ऐसा चीज़ का इस्तेमाल नहीं हुआ है जो घर पे ना हो। तो आइए फटाफट से शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम मिक्सी का जार लेंगे और इसमें दो केलों को मैंने इस्तेमाल किया है। हमारे पास दो केले पड़े थे, आपके पास जितनी क्वांटिटी में हो उतना ले सकते हैं। तो इसके स्किन को अलग कर देंगे इस तरीके से और इसमें ऐड कर देंगे। तो बारी बारी से दोनों केलों को स्किन अलग करके और इसमें ऐड कर देनी है। ध्यान रहे फ्रेंड्स, सड़े हुए केलों का इस्तेमाल नहीं करनी हमें, सिर्फ ज़्यादा पके हुए केलों का इस्तेमाल करना है। अब इसमें थोड़ी सी पानी ऐड करके पेस्ट के रूप में पीस लेंगे। तो यहाँ पर मैंने इसे पीस लिया है। ये देखिए इसमें पानी चला गया है इसलिए काला हो गया, इससे कोई बात नहीं है। अब हम एक सॉसपैन लेंगे, एक कप पानी ऐड करेंगे, आधा कप चीनी ऐड करेंगे और गैस पे चढ़ाएंगे। बिल्कुल चीनी मेल्ट होने जितना इसे पकानी है, कोई तार वार या फिर चाशनी नहीं बनानी हमें, चीनी को बस मेल्ट करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अच्छे से उबाल आ चुका है। इसमें दो इलायची के दाने ऐड कर देंगे। ये चीनी अच्छे से मेल्ट हो चुका है, हम इसे गैस से उतार लेंगे। तो इसे ढक करके ऐसे ही रख देंगे ताकि ये ज़्यादा देर तक गर्म रहे। अब हम एक पैन लेंगे, इसमें एक कप घी ऐड करेंगे। क्योंकि मैं बच्चों के लिए बना रही हूँ इसलिए घी का इस्तेमाल की हूँ। आप चाहें तो रिफाइंड बटर कुछ भी ले सकते हैं। यहाँ पे एक कप आटा का इस्तेमाल किया है मैंने, इसमें हम ऐड कर देंगे और लो फ्लेम पे बिल्कुल हल्का ब्राउन होने तक इसे भुनना है। लगातार चलाते रहना, फ्लेम को लो रखना है। अगर आप फ्लेम को तेज़ रखेंगे तो जल जाएगा। आप चाहें तो आटे की जगह बेसन या फिर सूजी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, चीनी की जगह गुड़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे हल्का सा इसका कलर चेंज हो चुका है, लगभग ये अच्छे से भून चुका है। थोड़ी और भून लेते हैं इसे। तो यहाँ पे अब इसमें से अच्छी सी खुशबू आ रही है, ये अच्छे से भून चुका है। इसमें हम ऐड कर देंगे अपना केले का पेस्ट। केले का पेस्ट जो है काला हो गया, इससे कोई बात नहीं, इसे मैंने थोड़ी देर पहले का पीसा हुआ है इसलिए काला हो गया है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम चीनी और पानी का जो मिश्रण बनाया था इसे हम ऐड कर देंगे। इसे ऐड करने के बाद लगातार हमें चलाते रहना है, करछी को रोकना नहीं है, लगातार चलाते रहना वरना इसमें गुठलियाँ पड़ जाएंगी। और स्मूथ डो के रूप में तैयार कर लेना है। फ्लेम को हमेशा लो रखना है, सबसे लो रखना है हमें। ये देखिए बिल्कुल डो के रूप में तैयार हो चुका है। इसे और इस तरीके से मसल मसल कर बिल्कुल स्मूथ कर लेनी है। यहाँ पर हम एक चम्मच और घी ऐड करेंगे। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं। और घी के साथ इसे अच्छे से मिक्स करके बिल्कुल स्मूथ कर लेना हमें। तो फ्रेंड्स आप चाहें तो आप अपने मनपसंद का ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं, पर मैं इसे सिंपल तरीके से बनाकर रेडी करूंगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये खाने के लिए बिल्कुल रेडी हो चुका है। मैंने जूम आउट करके दिखा दिया आपको, ये देखिए। तो अगर आप बच्चे के लिए बना रहे हैं तो आप इस तरीके से ट्रे या फिर कोई सा भी बर्तन ले लीजिए और इस मिश्रण को इसमें ऐड कर दीजिए। अब आप करछी या फिर चम्मच या हाथों की सहायता से बिल्कुल अच्छे से स्मूथ करके इसे ऐसे इस तरीके से फैला लीजिए।
तो ये देखिए मैंने चम्मच की सहायता से इसे अच्छे से इस तरीके से फैला लिया है। आप अपने अकॉर्डिंग मोटा या पतला रख सकते हैं, ये देखिए। और फैलाने के बाद इसे फ्रीज में हम 10 मिनट के लिए रखेंगे। तो ये देखिए मैंने इसे अच्छे से बिल्कुल फिनिशिंग दे दिया है। अब हम इसे फ्रीज में 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। तो 10 मिनट बाद ये देखिए मैंने फ्रिज से निकाल लिया है, बिल्कुल ठंडा हो चुका है इसे हम। और अब हम चाकू की सहायता से बर्फ़ी के शेप में कट कर लेंगे। बर्फ़ी वाली शेप जो बच्चों को बहुत पसंद आती है। तो बस इसी तरीके से एक एक इंच के दूरी पर चाकू से कट लगा लेनी है और बर्फ़ी के शेप में इसे कट कर लेनी है। किनारे वाले साइड को कट करके साइड कर देनी है। ये देखिए इससे अच्छा फिनिशिंग आ जाए। आप चाहें तो इसमें ऐसे ही छोड़ सकते हैं। ये देखिए अब हम इस तरीके से हॉरिजॉन्टल इसे कट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स मैं आपसे एक अनुरोध करना चाहूँगी, अगर ये रेसिपी आपको ज़रा सा भी हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ अपना फीडबैक हमें कमेंट बॉक्स में शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। तो इस तरीके से एक एक करके बर्फ़ी चाकू की सहायता से निकाल कर प्लेट में रख लेंगे और बच्चे देखते ही चट कर जाएंगे। तो फ्रेंड्स मैं आपसे अनुरोध करूंगी कि ज़्यादा पके हुए केले को फेंके नहीं, इस तरीके से यूज़ कर लिया करें। तो कैसी लगी ये रेसिपी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।